जय हिंद। इस वीडियो में लोग NACL industry limited company के बारे में बात करेंगे। देखिए, nacl का फुल फॉर्म होता है नागा अर्जुन एग्रीकेम लिमिटेड। यह जो कंपनी है एग्रीको प्रोडक्ट बनाती है और एक माह से इस कंपनी का शेयर प्राइस लगता है नीचे की तरफ धड़ाम हो रहा है। ऐसे में इस वीडियो में लोग इस कंपनी का संपूर्ण एनालिसिस करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे आखिर कारण क्या है, किस कारण से एक माह से कंपनी का शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में, हालांकि पिछले एक दो दिनों में कुछ तेजी आई थी, लेकिन फिर पिछले दिनों जो शुक्रवार को मार्केट खुला था उसमें शेयर प्राइस हल्का डाउन गया। तो आइए समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर ऊपर कब जाएगा, जो लोग भी ऊपर लेवल बाई करके फंसे उन्हें राहत कब मिलेगी और आगे कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ क्या है, इसमें हर एक चीज़ के बारे में बात होगी। सबसे पहले शुरुआत करेंगे एकदम शुरू से। मार्केट कैप देखेंगे। मार्केट कैप है एक हज़ार पचास करोड़ रुपया, लगभग डेढ़ हज़ार करोड़ की यह कंपनी है और शेयर प्राइस है पचहत्तर रुपया तीस पैसा। ग्राफ में देखिए डाउन ट्रेंड में शेयर प्राइस रेड निशान में नीचे की तरफ जा रहा है। हाई लगा चुका है एक सौ पाँच रुपये का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम कहाँ तक आया है, एक सौ पाँच रुपये तक। कब आया था? सत्रह जनवरी को, इसी साल सत्रह जनवरी को आया था। अब समझिए मैक्सिमम कंपनीज का इन दिनों आप देख रहे होंगे जो हाई लगाए थे इसी साल जनवरी में लगाए थे और जनवरी के बाद से लगभग बहुत सी कंपनियों का शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में चला गया और अभी भी नीचे ही जा रहा है। हालांकि कुछ कुछ का प्राइस उठना शुरू भी हो गया है, लेकिन बहुत सारे ऐसे कंपनियां जिसका प्राइस अभी भी नीचे की तरफ ही लुढ़का हुआ है। समझेंगे, एक साल पहले जब आप चले जाइएगा इसी मार्च अप्रैल के पहले, तो उसका इस कंपनी का शेयर प्राइस तीस पैंतीस रुपये के आसपास हुआ करता था। मतलब साल भर में देखिए तीस रुपया से उठकर एक सौ पाँच रुपये तक कंपनी का शेयर प्राइस गया। मतलब एक बात तय है कि रिटर्न अच्छा मिला है इसमें। देखिए इस कंपनी का जो बुक वैल्यू है बाईस रुपये अस्सी पैसा है। बुक वैल्यू दिखाने का मतलब ये है कि बुक वैल्यू काफ़ी अधिक है, मतलब अधिक है तो अच्छा बात है, खराब बात नहीं है। बुक वैल्यू कंपनी का ज़्यादा होना ही चाहिए। समझिए, बुक वैल्यू जिस कंपनी का ज़्यादा होता है ना, तो उसका शेयर प्राइस बुक वैल्यू, किसी भी कंपनी का शेयर प्राइस बुक वैल्यू के नीचे सामान्यतः नहीं जाता है। इसलिए अगर बुक वैल्यू जितना ज़्यादा हो उतना अच्छा माना जाता है। अब समझिए शेयर प्राइस नीचे जा रहा है ऑलरेडी। देखिए एक माह में लगभग लगभग साढ़े चौदह परसेंट टूट चुका है। हालांकि तीन माह का रिटर्न और साल भर का रिटर्न अभी भी पॉजिटिव में है। साल भर का रिटर्न ज़्यादा नहीं है, लगभग नब्बे परसेंट है, लेकिन ठीक है। एक माह का रिटर्न निगेटिव में है और अगर ऐसे ही नीचे की तरफ लुढ़कता रहा, ज़्यादा दिनों तक नीचे की तरफ चला, तो एक माह का रिटर्न और ज़्यादा निगेटिव में हो जाएगा और फिर तीन माह का रिटर्न भी निगेटिव में हो जाएगा, लेकिन इतना नीचे नहीं लुढ़केगा, ऊपर जाने की इसके चांसेस बहुत अधिक है। यहाँ समझेंगे रेजिस्टेंस लेवल है सतहत्तर रुपया सैंतालीस पैसा और दूसरा जो रेजिस्टेंस लेवल है अठहत्तर रुपया अठहत्तर पैसा। लेकिन अभी तो डाउन ट्रेंड में है तो रेजिस्टेंस लेवल की बात नहीं करते हैं, सपोर्ट लेवल की बात करते हैं। इसका जो पहला सपोर्ट लेवल है चौहत्तर रुपया बानवे पैसा है। अगर यहाँ पर आकर शेयर प्राइस ठहर जाता है तब ठीक रहेगा, यहाँ पर भी नहीं ठहरता। दूसरा जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है तिहत्तर रुपये अड़सठ पैसा का है। शेयर प्राइस उम्मीद है यहाँ तक आने के बाद ठहर जाएगा और ऊपर जाने लगेगा। आर एस आई भी देखेंगे तो चौंतीस के आसपास आ गया, तीस के आसपास आएगा या उससे भी बहुत नीचे आएगा तो पच्चीस के आसपास आएगा, उससे ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा। एक बात आप समझिए, अभी जो रूस यूक्रेन का तनाव चल रहा है, अगर ये मार्केट ठीक होता तो शेयर प्राइस इतना नीचे नहीं आता, कभी का इसमें अप ट्रेंड ग्राफ शुरू हो गया रहता।
लेकिन वैसे भी आरएसआई काफ़ी नीचे आ गया, अब शेयर प्राइस ज़्यादा दिन तक नीचे नहीं आएगा। अब थोड़ा सा कंपनी का फंडामेंटल चेक कर लेते हैं। देखिए फंडामेंटल में सबसे पहले समझिए कंपनी का जो कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ रिटर्न है वो तीन साल का 64 परसेंट है। मतलब कंपाउंडिंग ग्रोथ रिटर्न कंपनी का अमेजिंग है, शानदार है। तीन साल में चौंसठ परसेंट कंपाउंडिंग ग्रोथ रिटर्न बहुत अच्छा माना माना जाएगा इसको, क्योंकि मैक्सिमम जो अच्छी कंपनियां होती हैं तीन साल में twenty percent, twenty five percent, thirty percent तक ही बढ़ती हैं, रिटर्न देती हैं कंपाउंडिंग ग्रोथ रिटर्न। लेकिन जो पेनी स्टॉक होते हैं इनका कुछ अलग लेवल का होता है, एक ही माह में तीन तीन सौ चार चार सौ परसेंट रिटर्न दे देते हैं, तो कंपाउंडिंग ग्रोथ की कोई बात ही नहीं है। कंपाउंडिंग ग्रोथ तीन साल में चौंसठ परसेंट हो गया तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है। आप समझिए कंपाउंडिंग ग्रोथ रिटर्न तो ठीक है, लेकिन क्या रेवेन्यू प्रॉफिट असेट्स कंपनी का बढ़ रहा है, समझेंगे। रेवेन्यू देखिए क्वार्टर थ्री में कंपनी का कम हो गया, क्वार्टर टू में था चार सौ सैंतालीस करोड़, जो क्वार्टर थ्री में कम होकर चार सौ सात करोड़ रह गया। इसी तरह प्रॉफिट देखेंगे तो चौबीस करोड़ अड़तीस लाख का क्वार्टर टू में प्रॉफिट हुआ था, जो क्वार्टर थ्री में कम होकर चौदह करोड़ इकतालीस लाख का रह गया। अर्निंग पर शेयर में भी देखिए गिरावट है, पहले एक रुपया तेईस पैसा था, अभी सिर्फ तिहत्तर पैसा रह गया। हालांकि देखिए यह गिरावट सिर्फ क्वार्टरली बेसिस पर हुआ है, सालाना स्तर पर अभी भी यह जो रिजल्ट है इसके मतलब पिछले साल के इसी क्वार्टर में जो रिजल्ट आए थे उससे अभी भी अधिक है, बहुत अधिक है। यहाँ समझेंगे कंपनी के पास चार सौ इकतीस करोड़ का रिजर्व है, कैश पैसा है, और यह भी बढ़ रहा है, क्वार्टर टू क्वार्टर रिजर्व बढ़ रहा है, ये अच्छा बात है। लेकिन कंपनी के ऊपर कर्जा भी बहुत अधिक है, कर्जा है तीन सौ बीस करोड़ का, और यह भी देखिए बढ़ते जा रहा है। तो जाहिर सी बात है जब कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ है तो कर्जा थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत नहीं, कर्जा पहले से ही और बढ़ते जा रहा है। लेकिन अगर प्रॉफिट हुआ रहा था तो कर्जा ये जो ऊपर जा रहा है, बढ़ रहा है, ये कम होते हुए आपको दिखता। इसके अलावा एक अच्छी चीज़ ये है, कंपनी डिविडेंड देती है हर एक साल, और किसी किसी साल में दो बार तीन बार भी डिविडेंड देती है। जैसे पिछले साल की बात करें दो हज़ार इक्कीस में कंपनी ने तीन चार बार डिविडेंड दिया था। इस साल भी कंपनी ने दस फरवरी दो हज़ार बाईस को डिविडेंड दिया है पंद्रह पैसा प्रति शेयर, यानी कि एक शेयर पर इस कंपनी ने आपको पंद्रह पैसा के हिसाब से डिविडेंड दिया है। हालांकि कंपनी को देखिए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में प्रॉफिट नहीं हुआ, पैसा नहीं मिला है, फिर भी कंपनी ने डिविडेंड दिया है ताकि शेयर होल्डर्स भागे नहीं, शेयर होल्डर बने रहें। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी चौंसठ पॉइंट एक छः प्रतिशत है और इसमें विदेशी निवेशक भी हैं। विदेशी निवेशक भी अच्छे खासा मात्रा में वन पॉइंट एट फाइव परसेंट है इनकी हिस्सेदारी इस कंपनी में। और पब्लिक के पास देखिए तैंतीस पॉइंट नौ नौ लगभग चौंतीस प्रतिशत की हिस्सेदारी है। मतलब होल्डिंग्स के मामला में ठीक है कि प्रमोटर्स इसमें अच्छे खासे मात्रा में कंपनी डिविडेंड भी देती है। फंडामेंटल उतना भी बुरा नहीं है, क्वार्टरली नतीजे पर सिर्फ आंकना कंपनी को ठीक नहीं रहेगा, ओवरऑल लेकर चलना पड़ेगा, तो फंडामेंटल भी ठीक है। और जो कंपनी का बिजनेस है, बिजनेस मॉडल कुछ खास अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन समय समय पर आपको अच्छा रिटर्न मिलता रहेगा। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं इन्वेस्टमेंट करने के लिए तो बेशक कर सकते हैं, अभी मौका है, लेकिन अपनी रिसर्च और एनालिसिस जरूर कर लीजिएगा। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई सवाल है तो मुझसे पूछना चाहते हैं तो मुझसे comment में भी पूछ सकते हैं या पर्सनल मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़कर भी मुझसे बातें कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मन में कोई सवाल है तो पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।